बार्मी जमाद दे पंजाबी साहद दे विद्यार्थियां दा आज दे इस पार्ट विच स्वागत है बच्चो आज दा जड़ा ये पार्ट है साहद बनगी स्वय जीवनी ते अधारित है आईदा जड़ा सदा पाट रहुगा उस्वय जीवनी दे तत्तां बारे असी जानकारी हासल करांगे स्वय जीवनी साहित रूप दी जदो असी गाल कर देयां ता ए दोनों शब्द अपने आप दे विच ही इस दी परिवाश अबान देया स्वय जीवनी आपने जीवन बारे आप लिखना खुद लिखना जिन्दगी जिस तरा जीवी गई जिस तरा बिताई गई उस जिन्दगी दी कहानी नू जदो कोई शक्सियत खुद ही लिख दिया अपनी कलम दुआरा ही लिख दिया, ता ओ वार्तक वन गी, ओ जड़ा रूप है साहिदा स्वेजीवनी एक वाद है बच्यों, स्वेजीवनी दे वेच जिन्दगी नूँ जिस तरह बिताया गया हुन दे, जेड़े पल हंडाये जा चुके हुन दे, जेड़े बीत गये हुन दे, उन्ना ही पलां दी, मोड जड़िया, पुनरु सारी साहितकारवलों जा स्वेजीवनी कारवलों कीती जान दिया स्वय जीवनी आपने आप दे वेचे कुस तंतर साहत रूप दे तोरते विक्सत हो चुक्या है चाहे अजे वी इसनू कई वरी होर साहत रूपां दे नाल रलगाड कार लिया जान्द है स्वय जीवनी आपने आप दे वेचे कुस तंतर साहत रूप दे तोरते विक्सत हो चुक्या है स्वय जीवनी दे वीच सहतकार जा ओ शिक्सियत जो भी स्वय जीवनी नू लिख दिया जा अपने जीवन दी कहाणी नू बयान कर दिया ओ मुड अपनी जिंदगी ते चाति पौन दिया मुड अपनी बिताई गई बीत्ती होई जिंदगी दे बारे विक्स जोच के उजना ही कटनावा उनना ही याददान दा वर्नन कीता जन्द है लिखती रूप दे विच तैसी ये कहा सकते हैं के स्वय जीवनी स्वय परकाश दा ही साहित है स्वय जीवनी एक खास समय ते किती गई स्वय पर्ताल है अपने आप दी एक पर्ताल है अपने आपनों दुबारा खुजने जेही पर्ताल जेडी बीतते अते वर्तमान विच सबांद स्थापित कर दी है ओ जीवन जो बीत गया जिसनों जिया गया ते जो हुन वर्तमान जदों लेखक स्वय जीवनी लिखन वाल रुचित होया उनना दोना समया दे विच जडी स्वय जीवनी या ओ सबांद स्थापित कर दिया लेखक जदों लिखन लगदा है तो ओ वर्तमान समय दे विच मुढ अपने जीवन दे विछ जो यादां उस दे मानवेचा उननों मुढ के याद कर दे तब बीत्ते ते वर्तमान दी लगातार तुलना लगातार उनना दे विछ सबान दी जड़ा उस थापित हुंदा चला जान दे स्वय जीवनी दे विछ लेखक साहितकार भी हुंदा अते कथानक उस रहिया भी लिखन वाला खोद ही अपने जीवन दी कहानी लिख दे ते नाल दी नाल ओ सारियां कितनावा किस तरा नाल उस कहानी नू ब्यान करने ओ सारा कुष ओधी सारी प्लैनिंग ओधी सारी योजना बंदी भी उसे दे उत्ते निरपर कर दिया तो स्वय जीवनी दे विच लेखक आप एक साहितकार भी है लेखक भी है लिखन वाला भी है ते उसे दे जीवन दे बारे छी लिखिया जाने ते पूरी उस दे जीवन दी कहानिया तो उस कहानी नू उसारन वाला भी हो आप ही ह बच्चों स्वय जीवनी साहत दी एक स्थंतर वन गिया एक स्थंतर साहत रूप है वार्तक दे विच लिखया जन्द है ति अपने निजी जीवननू सपष्ट तोर ते दरसाया जन्द है स्वय जीवनी लिखन दिडी प्रंपर है वो पैदा ही इस सोच विच्चों इस लाल सा विच्चों हुई है कि जदो किसे नूँ ये लगदा है कि ओ अपने निजी जीवननू दूसरे आन्दिनाल पाठकान दिनाल संजा कर सकद है जा उसदे जीवन तो कोई होर भी प्रेर्ण ले सक दिया, सो स्वय जीवनी एक बहुत प्रेरना दा एक साहतिक मान गिया, ते इस दे कई सारे तातने जिनना दा वर्नन, जिनना दी जानकारी असी पाठ दे दुरान अगों लमांगे बच्चेव साब तो पहला जड़ा उताता है ओए बंतर, स्वय जीवनी दी बंतर जेडिया, ओ किस परकार दी होवे, किस परकार उसनू लिख्या जावे, किस तरह उसनू बनाया जावे ये सारी व्योंत बंदी स्वय जीवनी कार दो पर निरपर कार दिया, बच्चेव स्वय जीवनी एक जेहा सायत रूप है, जिस दे विच जीवन धियां कटना वांदा वर्नन होने, पर फिर भी हूब हूँ जीवन दी अन्ने वा नेकल निकिती जा सकदी, क्योंकि सारा जीवनी दे विच भी पूरे दे पूरे जीवन दी नकल निमारी जा सकदी, कुछ एक महत्तव पुर्ण कटनामा जिनननू लेख के सामिज है, के ओ दुज्या नलसांजियां करना, चौंद है, जहां उनना कटनामा तो पाणने माले पाठक, कुछ सेद ले सकदे, जहां कुछ महत्तव पुर्ण कटनामा दा वर्नन ही स्वया जीवनी दे विच हुन दे, फिर इडियां कटनामा एं, एक लड़ी दे विच पुरोईयां हुन दियां, तरतीब बद तरीके दे नाल उनना नू लिखिया जान दे, क्योंकि जिन्दगी दा फेला बहुत वड़ा, बह जादा होन करके सारी दे सारा जीवन नी लिखिया जा सकदा, ते लेखक अपने पूरे जीवन नू किसे एकता दे सूतर विच पुरोण दे, ते एक लया दे विच ओ सारी यां कटनामा जडियां उनना दा वर्नन कर दे, ते स्वया जीवनी नू हमेशा उत्तम पुर्ख दे विच लिखिया जान दे, मैं करके ही सारी दी सारी जड़ी गालबात है, सारी दी सारी कहानियां उस दा वर्नन कीता जान दे, क्योंके लिखन वाला खुद ही उस दा पात्तर है, खुद ही खुद दे जीवन बारे ही लिख रहे है, तो पूरी दी पूरा जड़ा वर्नन स्व वेया जीवनी पत्तर, कहाणी, नावल अते निबांध शाली दे विच आम तौरते लिखी जान दिया। इसतों अगला रिडा तात्त है वो है पूरा सच जा नंगा सच। बच्यों सच दी पेशकारी ही स्वेया जीवनी दा असल मनोरत है, असल माकसद है। जदो कोई अपने जीवन दी कहाणी नूँ खोद लिखदा है तो ओदे पिछे ओदा की मकसद है। ओदा मनोरत सच दी पेशकारी करना ही है। जिन्दगी नूँ उसने कीवें जीवया, ओदूसरे नूँ अपने दूजे असनू जान दे ने। पसेद शिक्सियत दे तौरते जान दे ने। पर ओँ खोद नूँ किस तरह समझ दै, ओँ इंसान अपने आप दे बारेज की सोच रख दै। इस चीज दी पेशकारी करना ही स्वया जीवनी दे पिछे असल जड़ा मनतव है। उस दे लिखन दे पिछे एही एक असल मनोरत हुन दै। तो सच दी पेशकारी स्वया जीवनी दा असल मनोरत है। ते इस पेशकारी तो बिना स्वया जीवनी रची ही नहीज जा सक दी। तो बच्चे ओ साच दी पेशकारी किस तरह दा जीवन लेखक नेहंडाया, किस तरह दा उस दे नाल वापरया, ओधना दे पिछे लुकिया साच, ओ आप ही पाठकां दे नाल सांजा कर सकता है, कोई होर उस दे बारे अपने राही रख सकता है, अपने विचार दूसरियां दे हो सकते है, पर उस दा अपना अपने बारे की दरिश्टी कोण है, ओखोद ही इधर साच सकता है, सो साच दी पेशकारी कोई सौखा काम नहीं, अपनी कलम दे नाल खोदी अपनियां कमियां लिखना कोई सौखा काम नहीं होंदा, बहुत विरले साहतकार जाँ चोनवियां श गाल करन, नहीं ते बहुता करके आदमी स्वय परशंसाथ वाली रुचत रहन्दा, अपनियां तरीफा, अपनियां चंगयाईयां, अपनियां वढ़ियां उन्हा ते ही सडर रत्या आना ओव बहुता समा केंदर रहन्दा, ते कई वरी स्वया जीवनी कार्वी जादा तर अपनी जिंदिगी दे उजाले पक्खांदा ही वर्नन कार जानदा है। by experiments with truth, जिस दे विच उन्हा ने अपनियां, अपने जीवं दियां, कमियां, खामियां उना दे बारे विच भी उन्हा ने चर्चा कीती है, सो इस तरह ही होना चाहिद है चंगी स्वया जीवनी उसे नो ही मन्या जा सकत है जिस दे विच सच दी पेशकारी स्वया जीवनी कार जित्थे अपनिया वड्याईयां करे अपनिया प्राप्तियां बारे गिनावे उते नाल दी नाल ही अपनिया कमजोरियां बारे भी दसे क्य बच्चियो इस तो अगला तत है अपा जा सक्सियत ए एक मुडला तत कह सक्देयाँ स्वया जीवनी दा क्योंकि स्वया जीवनी दे विछ जिंदगी दी और केडी जंदगी दी कहानिया जिसनों लिखन वाली की शक्सियत वह आपी आ लेखका खुद ही पतरास दे विछ उसने आपनी शक्सियत दे बरेद थि भ्यान करनाए ति आपनी शक्सियत आपने आपनों मुड़ के खोल दाए जदों उम्र दे उम्हें लगळ दे कि से पढ़ा आतें पहंच के किसे नो इन लगदा है कि अपने जीवन दी कहानी लिख सकते है, जा उसनों लिखने चाहिँ दिया तो मुड अपनी शक्सीयत नो फैर ब stat पड़ दैंडे है कि उस तरहां दी सोच है तो क्यों है इस तरह उसी ने कीता ता क्यों कीता जो ए सारा कुछ परतालो करदा है ता ओ अपनी शक्सियत नूँ ही मुढ के खोज लेंदा है मुढ लबदा है ते ए जड़ी उस दी कोशिशा आपड़ी आपनू मुढ के लबण दी मुढ के फ्रोलन दी पैठकां दे सामने उस दी जीवन उस दी सोच नूँ उस दी दिरिश्टी कोणनू स्पाष्ट रूप विच राख देंदा है तो ए स्वया जीवनी दा एक मुढ ला तात हो निबड़दा है अपने आपनू आपनी शिक्सियत नूँ दूसरियां दे सामे स्पाष्ट रूप दे विच राख देना वी चंगी स्वया जीवनी दा एक तात है एक गोन है लेकर अपने आपनू खुद ही पातर दे तो आरते देख दे ते फिर उस दी पड़ चोल भी कर दे अगला जड़ा ज़रूरी तात है बच्चे ओ है विचा वस्तू विचे दी जदो गाल करिये कोई भी साहित रूप विचे तो बि एदे विच सब तो मुख विशा किया लेकर दा अपना जीवन अपनी जिंदगी दी कहानी जिस बारे ओ जीवन जिस दे बारे विच ओ गाल कर रहे है उस ओ जीवन जो ओ सब दे सनमुख पेश कर रहे है सब तो मुख विशा जड़ है ओ लेकर दा जीवन ही रेंद है ते उस उस दे जीवन दे दरान उन्ना समयां दे विच के हो जीयां के हो जीयां कटना हमा अा अर्थिक तौर आपे स्यासी तौर समाज़िय। सभ्याचारब मैं मरियादा किन्ulla चीजा नू समझा जान दा शी। किस तरा प्राम्परा हमा शी। बच्चियों ए सारा कुष भी जदो आसी स्वया जीवनी नू पढ़ देयां, ता साधे सामने पेश होंदा है, सो जिथे असी गाल कार देयां के स्वया जीवनी ता जड़ा विशा है, ओ लेखक दा जीवन, लेखक ने अपने जीवन नू उसनू के हुझे हलात मिले, किस तरह दा जीवन सी उस दा, उस दे जीवन दी कहानी, ता मुख रूप दे विशा बाण दी ही बाण दिया, पर उन न उस जीवन दे समय, उस जीवन नू बितौन दे हुए, किस किस तरह दियां कटनावा वापरियां, राजनीतिक तौरते, स्कूली सिख्या किस तरह दी सी, कॉलेज किस तरह दे सी, कुछ जो कुछ भी ओ दरसौन दे ने अपनी कहानी दे विच, ओ सारियां गल्लां भी जड़ जा अनपव, बच्यों, जिन्दगी तजर्ब्यां दाही समेल है, जिनने वी अनपव, जिनने वी पल हंडाया लेखक ने, वो उस दे तजर्बे हो निबढ़ दिया, चंगे या माडे, कुछ भी होन, जिन्दगी सिद्पद्री नी चाल दी, लगातार हर पल, कुछ ना जिनने तजर्बे कर देया, इसे परकार ही स्वय जीवनी कार दा जीवन वी तजर्बयां दे अदारत रेंद है, लेखक देडे निजी अनपव, जदो सांजे कर दा अपनी स्वय जीवनी दे रही, तो सारी मनुखता दे लेई ग्यान दापंडार बाण जान देया, असी उस जिननांडार बाण जान देया, इस तने अपने जीवन दे विच सांजे कर देया, जया वाधे तजर्बे कहँ? इस तरह नई सी होना चाहिदा, इस तरह लेखक ने गल्थ कीता, जा उस दे नाल गल्थ होया, तो असी ओ सब कुछ त्याग दें दी सोच दें, तो जेड़ा कुछ थानू चंगा लगदा है, जो कुछ चंगा वाप्रया हुन दा है, जेड़े चंगे तजर्बे हुन दें, उन हैं डाँड़े निजी उस दे तिजार्बे ने अनपव ने उस दी सोच जड़ी पर पाक हो चुकिया, और पूरी मनुकता दे लही गयान दा सौमा बन जान दिया, ते सानू सारे आनू. प्रेरना लगदे रें दिया, किस तरह ने तिझा तिरहां पासी करिये, सालन दे माढ के तिजर्बा जा अनपव इन्ना दा वर्नन स्वय जीवनी नूँ एक चंगी स्वय जीवनी दे विच शामिल करन दे लेई सहाई सिद्ध हुन्द है इस तो बाद अगला जड़ा अतात है ओ जोड़ी गाल होनी चाहिए दिया एक स्वय जीवनी दे विच ओ एक खास व्यक्ति स्वय जीवनी कार स्वय जीवनी नूँ लिखन वाला हमेशा ही कोई परवावशाली प्रतिवाशाली ते नाम वर व्यक्ति हुन्द है लिखन वाला उदों ही लिखन दी कोसिश करदा है उदों ही लिखन दी हिम्मत करदा है जदों उस कुछ नाम ना खट चुकिया हुन्द है अपनिया प्राप्तियां दे सद के ओ आम लोग का अंदे विच प्रसेध होंदा है उस वेले ही उसनू लगदा है कि उस दी जड़ी स्वया जीवनियां ओ होनी चाहे दिया जिस तो लोग सेध ले सक दिया सो कोई भी प्रतिबाशाली प्रसेध ते नाम वर व्यक्ती स्वयाजीवनि दी रचना करदेनें स्वयाजीवनि लिखन वाले आंदे विच कई सारे लोग हो सकदेने ते होंदे भी ने साहतकार सब्तो पर मुखने क्योंके लिखन दा रुजान, लिखन दी प्रम्परा उनना अपना जीवन दिनाल सांजा करन दी सोच रख दिया उस वेले ओव स्वया जीवनी दी रचना कर दिया। इना तो इलावा देशपगत, स्यासत्दान, सैनिक, अभिनेता, खिडारी, विग्यानी इस सारे वी स्वया जीवनीया लिखन वाल रुचित रहनें। असी बहुत सारीं उदार नासानो मिल दियांने, जदनाने वीच असी देख दियां के पर्शे दिखजोया रियां वन्लों आपने जीवन दे बारे विच लिփख लिख्या गया क्योंके लोग ज करना वाला पाठक वर्ग इस गल्दी मांग कर्दा है क्योंकि वन्लों भी खिडारी दे तवारते सचिन तंदूलकर एक परसेद क्रिकेट खिडारी रहे, उनना ने अपने जीवन दी कहानी एक किताब दे रूप विच सांजी कितिया, Playing It My Way, ए उनना दी आटोबायग्राफिया, उनना दी स्वया जीवनिया, इसे तरीके देनाल, A.P.J. अब्दुलकल उनना दी जड़ी आटोबायग्राफिया, उनना दी स्वया जीवनिया, Wings of Fire, इनना किताबाँ नू तुसी जिस्तरां दी थवड़ी रुची होवे, जिस्तरां दी सोच होवे, बच्यों मेरी ये सलाह है कि जिस्तरां दा थवड़ी मान्दे विच तुसी कुछ टेलेंट र जिस्तरां दे लोग कानू पसांद कर दे हो, उनना दिया स्वया जीवनिया, जरूर चुनो चो उनना नू खरीदो ना किताबानू पड़ो, जिनना ज्यादा परसेद शिक्सियतां दे जीवन दे नाल जुड़ोंगे, उनना ही तुसी देखोंगे कि अपने जीवन दे जिस्तरां दी थोड़ी इच्छावा हो, उस तरां दे जड़े थोड़े पसंदीदा व्यक्ती ने, पसंदीदा शिक्सियतां ने, उनना दे जीवन दे बारे विच जे तुसी जानना चाओंदे होता, उनना दिया स्वया जीवनिया जरूर तुनो खरीद लेनियां चाहे द तुसी बच्यों पर ए जड़ियां स्वया जीवनियां, ए ना थड़ी, पूरी किताब जड़ी थड़े से लेबस दे विच लगी हो या, आप उस दे विच तुसी स्वया जीवनियांशी ही पढ़ दे हो, तुसी थोड़ा थोड़ा हिस्सा हर एक साहितकार दे जीवन बारे जड़े चुने गएने पाठ होना राही पढ़ देओं पर फिर भी अपने तोर देओं ते कोई पूरी दी पूरी किताब खरीद के जान किसे लाइबरेरी तो इशू कराके जान किसे अधियापक तो लेके जान उना दी मदद देनाल जरूर एक कोसिश करो के तुसी कुछ नामा ते जादा जदों भी स्वया जीवनिकार अपने जीवन दे बारे वीच लिख दै जा लिखन लग दै तो ओ सारा कुछ जो उस दियां यादा है जो कट नामा बीत चुकी हैं ओ सारियां उस दे मान वेच हुन दी हैं तो बीते समेद नाल सबांध स्थापत कर दी हैं उ लेकिक देलेई ये देविच कोई भी चूठ बोल सकना जा किसे चीज नूँ बदल सकना ओध लिए संबभ नहीं हुन्दा क्योंकि जीवन देविच जिंदगी देविच आपने फैदेद देलेई ऑधा अधला बदली करन देली संथर नहीं क्योंकि ओडियां कट्नावाँ करना उस देले ही संभव नहीं हुन ते ना ही उसनों करना चाहिए उसनों पूरण रूप विच सच दा ब्यान ही जो भी कटना आवादा बरननों कर दया जो भी उस दिया यादा बन चुकी है उनना रही सच दी ही पेशकारी होनी चाहिए दिया इनना तस्वीरां देविच तुसी देख पा रहे हों कि स्था जडूँभी स्वे agriculture आपनी स्वे जीवनीदी रचना कर दया तो अमुड के अपने जीवन देविच जो उसदियां जिवन नहीं ज्यवन नहीं उसदियां यादा है, उन्हा यादा, पिर तो साओ दयां, उसदिय जड़ा बीते है, ओ सारियां बीते समेधियां कटनावां अते जादां, ओ स्वया जीवनी दा अधार बांदियां, ते ओ पाठकां दे विच रूची जड़ियां उस दी बनाई रख दियां, बच्यों अगला जड़ा तत है, जरूरी जड़ी चीज है, स्वया जीवनी लई, ओ है, बोली, जिस तरह स्वया जीवनी जड़ियां एक वारतक वन गिया, इसनों वाकां दे विच लिखिया जानदा है, तो इस स्वया जीवनी कारदेवलों एक अपने तौर ते, निजी तौर ते कोसे चुन दिया, क्यों शब्दां, मुहावरें ते वाकां दी सुगड च और जे है मुहावरें ते अजे है वाक चुने जेडे पाठां दी दिल्चस पी बनाई रखन, स्वया जीवनी इनूपड दे हुए पाठाक अकेमा मैं सूसना करन, उननादी दिल्चस पी बनी रवें उनना दिरुची जड़ियाव बनी रहें, ताही उनना कटनावा दे वि शब्द मुहावरे अते वाका नू लिखन लगयां लेके आवी इस तो बात गाल कर देयां शैली शैली तो पाव लिखन दा तरीक का स्टाइल अफ राइटिंग लिखन दा तरीक का है स्वय जीवनी नू ओ किसे तरह दा भी हो सक्दा है रुमाचिक भी शैली हो सक्दिया क्लासिकल शैली हो सक्दिया या फिर अलंकारां देनाल सजीत जी बहुत वदिया तरीक के देनाल जिस तरह आसी गैने पैन के आपने आपनो सोना दिखाूनेया इससे थरण जेदे साहित कारने जड़े लिखन वाले स्याजीवनी कारने ओ अपनी रचना नू बदिया बदिया शाब्दां देनाल बदिया मुहावरयां देनाल चोन में जड़े शाब्दने ओ चोन के उसनू अलंकरित कर देने उसनू सजौन दा कोसिश कर देने पर मकसद की हुन दे इस सारी सिजावट दा मुख मकसद देया के पाठकां दे माननू ओ चीजां टुम्ब जान जेडियां गल्लां जेडियां कटनावां जेडियां यादां जो कुछ भी ओ अपने जीवन दे बारे विच पाठकां देनाल सांजा करना जा रहे है ओ सब कुछ पाठकां नू पसांद आवे उनना दे माननू टुम्ब जावे उनना दे असर करे इस कोसिश देता है थी किसे भी तरीके दी शेली जडियां ओ स्याजीवनिकार देवलों अपनाई जान दियां अगला जड़ा जरूरी तत्त है ओ है उदेश कोई भी साहितिक वनगी कोई भी साहित रूप उदेश तो बिना नहीं हर चीज़ दा लिखे जान दे पिछे कुछ ना कुछ उदेश ने कुछ ना कुछ मकसद ने स्याजीवनिकार अपने मन दे एहसास उसने जीवनिकार अपने मन दे एहसास उस रचना दे राही पाठ का नल सांजे कर दा है ते फिर उसनों बारले जीवन दे विच जीवन बतीत कर देा हुएं जिस्तरां दे अनपव होए जिस्तरां दे तजर्बे होए उनना नो भी ओ पेश कर दा है इस्तों इलावा उँ अपने मन दी तसल्लीदे लई अपने मन पूरण रूप देविच दर्सावे तो ए उस दी एक निजी कोसिश हुन दिया अपने मान दीत सली लेई अपने आपने जीवन नू ब्यान करना ए स्वया जीवनी दा एक उदेश है ते जिथे जीवनी स्वया जीवनी कार अपने जीवन दियां गलना कर दा है ओ थे नाल दी नाल बिते वेलेयां दे समाज दी कहानी भी कहानी जन्द है तो कुल में लाके जड़ी स्वया जीवनी यां ओ मनुखी समाज दी कहानी होनी बढ़ दिया बीत्य समय देवेच किस तरहां दा साड़ा समाज सी, किस तरहां दा महौल थी वो सब कुछ भी स्वय जीवनी दे रही हैं असी हासल कर देयां ते ग्यान देना, ग्यान दा सुमा, एदा अगला उदेश है किसे दे भी जीवन तो, किसे भी परसेद शिक्सियत दे जीवन तो असी बहुत सारा ग्यान हासल कर सक दियां, पाठक वर्ग, बहुत सारी सोजी ले लेंदे उस दे जीवन ते जर्बयां तो, ते अगला जुडी उदेश है मनुख सबंदी, मनुख दी सिर्जना, मनुखां दे जीवन दी ही कहानी हुन दिया, ते उसनुँ एक मनुख वल्लों ही सिर्जया जान दै केंदा पाव, इंसाननी जीवन, जिस तरह नल चालदा आया है, जो समां बीत गया, उस बीते समय नुँ मुड के स्वय जीवनी कार दे वल्लों फिर उलिया जान दै ते एक नवे साहतिक रूप दी सिर्जना जढ़िया ओ कर ले जान दिया, तो कुल मिला के इस जड़े पंज ने उदेश बंदेने स्वया जीवनी दे स्वया जीवनी एक चंगी स्वया जीवनी जडिया ओ इना उदेशां दी पूर्ती करवा दिन दिया पिर अग्ली ज़ी अगला ठात ता है हो है कमजोरियाँ स्वै जीवनी दे विच केडियाँ कमिया रह जांदिया ने जगेडियां कमजोरिय आम ता अरते देखनों मिल दियाँ बच्चों स्वया जीवनी किसे दे जीवन ते अधारित रचना है जीवन जीवन बहुत विशाल है हमेशा गती शील है कदे ठहरदा नहीं इसे तरीके देनाल स्वया जीवनी भी चलांता उसनों निजमाची नी बनने आ जा सकदा उसनों कुछ करडे निजमादे विच नहीं सी रोग सकते क्योंकि जीवन लगातार गती शील ऐ ते उसे तरह देनाल स्वया जीवन थी कहानी बाण दिया उसनु उसी करड़े निजमा दे विच नहीं बान सकते ते जिस तरह जीवन कदे संपूरण नी हुंदा जिन्दगी दी कहानी चाल दी रहन दिया लेख पामे कमजोरी दिस दिया स्वया जीवनियां दे विच ओ एक स्वया प्रशंसा दी रुची आम तोरते जड़े साहितकार ने जानलिखन वाले ने ओ अपने बुरे जड़े पक ने अपने जीवन दियां जड़ियां कमियां ने ओ लुक हो जान देने ते ज्यादा तर अपनी स्वय प्रशंसा ते ही रुचित हो जान देने आम तौर ते इस तरा इस तरा स्वय जीवनिया दे भशन का फ़ीज देखन ल्गे ऐऄ ला कंई चंगी स्वय जीवनिय दी रचना ली इना तिना दे उ.» पुपान दी लोड हुन दिया, फिर अग्गे गालकार देया, पंजाबी साहत दे विच स्वया जीवनियां, जिमें ऐसी पहला गालकार ली के कोई भी स्वया जीवनि लिख सकद है, कोई भी प्रतिबाशाली शक्सियत, कोई भी परसेद शक्सियत, आपने जीवन दी कहानी, अपने परशांस कान दे नाल सांजी कार सकद है, स्वया जीवनि दे रूप विच, पर साहत कार, जे पंजाबी साहत कारां दी गाल करिये, तां काफी सारे साहत कारां ने स्वया जीवनियां लिखियें, तो आडे सामने स्क्रीन दे उपर, बहुत सारे साहत कारां दे नाम, ते नाल दी नाल ही उना दियां स्वया जीवनी किताबां दे नाम भी सामने नजर पह रहे ने बच्चियों तुसी इना कुछिक स्वया जीवनीयां दे नाम जरूर नोट कर लो अपनी नोट बुक दे उत्ते वैसे तुसी अपनी ड़ी किताब है आप भी दियां उधे विच्वी बहुत स्वयाजीवनी ऐंच पढ़ देओं जा पढ़ पढ़ चुक्के हो कुछ पढ़ लाउंगे तो दे विच्वी वह सारे किताबां दे नाम जरूर देख्या करो कि ए स्वया जीवनी अंच केड़ी किताब दे विच्चो ले आ गया है उस किताब दा नाम थोड़े को जरूर रहना चाहिदे है ताके जो भी कदे तो आनू ओ किताब नजरी पवे तात उसी उसनू खरीज सको ते पड़ सको एक को जिक स्वया जीवनी या दे नाम जड़े न वो दर्साए गए ने ینतों इलावा वी बहुत सारे चीवनी प्ञापी सह दे विच ते आ अजे वी जड़ा पंजापी स्वया जीवनी दा खेतर है ओ होर मांग कर रहे है कि होर मैं जड़े सह थकार ने ओ अपनियां अजडियां स्वया जीवनीं या ओ लिखन ते इस दे व अज्वल है, इस जड़ा साहत रूप है स्वया जीवनी, इस मुझ लिखन धी होर मांग कीती जान्दिया, तस्वीर दे विच विच्चो तुसी सामने सक्रीन ते देख रहे हon, के पंजाबी देच उन्वे साहत कार, कुछ कसाहत कार आंदी तस्वीर आंजडियां थड़ा साम अब दोश बल्राय सानी जी द्वारा लिखी होई स्वया जीवनी दा आंश तुसी अपनी किताब च पाड़ भी रहे हो रजी पुझी मिट्टी ऐसे तरह डॉक्टर महिंदर सिंग रंदावा इना दी स्वया जीवनी दा आंश भी तुसी तक्ति जां तक्ता पाठ दे रूप विच पड़े है सो बच्यो इस तरह डेडिया स्वया जीवनी आने चो उन्वे साहत कारांदेवलों लिखियां गई आने उन्ना स्वया जीवनी आनू असी उन्ना किताबानू हासल करके असी अपने जीवन दे विच सेद लया सक देयां पाड़ सक देयां ते मेरी एक स्वया जीवनी दी पडचोल जदो भी तुसी कोई किताब पड़ोंगे ते ए तत्ता नू अपने मुरे रखदे होए के एक चंगी स्वया जीवनी दा ए गोना ते ए ओधी कमीयां तुसी अपने आप फैसला कर सकोगे ते 24 ज़िवियां स्वया जीवनीयां ओ जरूर खृद पहता है।